उसके बारे में मैं बताने के लिए आया हूँ। कल मैं दिन में दोपहर का जो आफ्टरनून का टाइम रहता है ना, उस पर मैं अच्छे से स्थौल्य रोग की चिकित्सा बताने वाला हूँ। कल 26 तारीख है, 26 फरवरी को मैं बहुत अच्छे से स्थौल्यता पे बहुत ज़्यादा डीप में मैंने पूरा कंपाइल किया है, उसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। लेकिन अभी मैं मेदोहर गुग्गुल के लिए बताने के लिए आया हूँ। यह स्थौल्यता की बहुत अच्छी दवाई है। आजकल क्या हो रहा है कि लाइफस्टाइल चेंज हो गया है। लाइफस्टाइल चेंज होने की वजह से क्या हो रहा है कि मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, पेट में चर्बी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, बैठे रहने का काम रहता है, उतना शारीरिक श्रम का कार्य नहीं रहता है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। तो उसलिए हम मेदोहर गुग्गुल का प्रयोग करते हैं। मेदोहर गुग्गुल बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, आप लोग अगर खुद बना ले तो वो ज़्यादा फ़ायदा करेगा, क्योंकि जो कंपनी में दवाइयाँ रहती हैं उतना अच्छा फ़ायदा नहीं होता जितना खुद का बनाया हुआ रहता है। तो इसमें बहुत ही सिंपल सिंपल दवाइयाँ हैं। जब हम भैषज्य रत्नावली ग्रंथ लेते हैं तो उसमें ना मेदोहर गुग्गुल के बारे में ऐस कुछ कुछ घटक द्रव्य हैं जो बहुत ही अच्छा काम करते हैं और उनका कार्य कैसे होता है वो मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और यह चीज़ आप लोग को जानना जरूरी है। कभी भी कोई भी दवाई है वो ब्लाइंडली मत दे दीजिए, क्योंकि अगर कुछ भी आप लोगों को साइड इफेक्ट पता नहीं है या फिर कोई भी दवाइयाँ दे रहे हैं तो उनके कंटेंट्स, उनके घटक द्रव्य जानना, इंग्रेडिएंट जानना बहुत ज़रूरी होता है। अगर वो जानेंगे तो फिर अच्छा इलाज हो सकता है और कौन सी अवस्था में देना चाहिए, कौन सी अवस्था में नहीं देना चाहिए, यह जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसको मेदोहर गुग्गुल जो है ना, भैषज्य रत्नावली का स्थौल्य रोगाधिकार में बताया है कि व्योषाग्नि त्रिफला मुस्ता विडंग गुगुलम समम खादन सर्वान जयद व्याधिन मेध श्लेष्म आमवातजान। इसका मतलब यह है कि इसमें कंटेंट्स घटक द्रव्य क्या क्या है। देखिए तो त्रिकटु है, त्रिकटु मतलब शुंठ मरीच पिपली है इसमें। मेदोहर गुग्गुल में मेद का शरण करना है, मेद का हमें ये निकालना है, मेद चर्बी के जो फैट फैट मॉलिक्यूल्स जो रहते हैं उसको हमें पतला करना है। तो त्रिकटु है तो वह सबसे अच्छा दीपन पाचन करता है, मेद का लेखन कार्य करता है। फिर उसके बाद में चित्रक है, तो चित्रक भी है तो वो मेद के अपोजिट गुण वाला रहता है, कटु कटु उष्ण रहता है, कटु रसात्मक रहता है और कटु विपाक का रहता है और उष्ण वीर्यात्मक रहता है, जो चर्बी को गलाता है। तो चित्रक है। फिर त्रिफला है, त्रिफला जो है वो खुद ही रसायन कार्य है, वह जो भी मोटापा है उसको वह लेखन कार्य करके कम कर देगा। तो त्रिफला में आप लोग को पता है कि हरित की, विभीतकी और आमलकी यह रहता है, और यह तीनों द्रव्य ही ऐसे हैं, जैसे हरितकी है वो बहुत ज़्यादा रुक्ष है तो वह क्या करता है कि क्लेद को और मेद को वह कम करता है, इसलिए त्रिफला डाला है। फिर मुस्ता है तो मुस्ता क्या करता है कि आम का पचन करता है। वायुविडंग है वो दीपन पाचन करता है और जो दूसरे धात्वग्नि हैं उनको यह अच्छा करता है। तो ये सब डाला है। फिर ये सभी एक एक भाग लेना है, क्या क्या लेना है तो त्रिकटु, चित्रक, फिर त्रिफला, मुस्ता, वायुविडंग, यह एक एक भाग लेना है। और इसमें जो शुद्ध गुग्गुल रहता है वह क्या करना है कि छह भाग लेना है। जितना ये मेडिसिन लिया उतना ही शुद्ध गुग्गुल। अब शुद्ध गुग्गुल आप लोगों को पता है कि किस तरह से शुद्ध करते हैं, तो गोघृत में उसको पका देते हैं, फिर उसको छान देते हैं त्रिफला के काढ़े में, तो इस तरह से शुद्ध गुग्गुल मिल जाता है। तो वह जो शुद्ध गुग्गुल है वह छः भाग लेना है और इन सबको मिक्स कर देना है और फिर यह चार चार रत्ती के मात्रा में, मतलब एक रत्ती कितना होता है तो one twenty five M G M रहता है, और चार रत्ती कितना हो गया तो पाँच सौ एम जी एम, पाँच सौ एम जी एम तक इतना मात्रा में पेशेंट को देना चाहिए। और इसका सेवन करने से भेषज रत्नावली में मेदोहर गुग्गुल के बारे में बताया गया है कि यह मेदो रोग को ठीक करता है, कफ के रोगों को ठीक करता है और आमवात में भी बहुत ज़्यादा फायदा करता है। अब मैं अपने सर जी के जो नोट्स हैं पीडीएफ, उसमें जो मेदोहर गुग्गुल के बारे में बताया है अल-, अलग-अलग अनुपानों से, उसका मैं आप लोगों को जो भी बताया है वो मैं आप लोगों से शेयर करता हूँ और उसके बाद में मैं क्लिनिकल एक्सपीरियंसेस बताऊँगा। तो मेदोहर गुग्गुल जो रहता है ना, अगर हमने, अब आप लोगों को पता है कि मेदोहर गुग्गुल में त्रिकटु है, त्रिफला है, फिर चित्रक है, मुस्ता है, फिर वायविडंग है और गुग्गुल है। गुग्गुल जो रहता है वो त्रिदोष शामक रहता है और लेखन कार्य करता है, क्लेद को वो कम करता है। तो इतना अच्छा सर्वश्रेष्ठ सारी दवाइयाँ डाली है, इनका कॉम्बिनेशन है, तो यह हंड्रेड परसेंट मेद का लेखन करता है, चर्बी को घटाता है, मोटापा को कम करता है। तो इसमें आप क्या-क्या दवाइयाँ हैं, यह कैसे कैसे यूज़ करना चाहिए, अलग-अलग अनुपानों से हम लोग एक ही मेडिसिन को अलग-अलग व्याधियों में कैसे यूज़ करें तो अच्छा रिजल्ट मिल सकता है, वह जानते हैं। तो मैं अपने गुरुजी आदरणीय वैद्य समीर जमदग्नि सर के कुछ नोट्स हैं पीडीएफ में जो आप लोगों को मैं देने वाला हूँ, सभी लोगों के पास ये सब मिल जाएगा मटेरियल। तो इसमें जो जो चीज़ है वो मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। तो इसमें बताया है कि सभी वात विकारों में जितने भी ज्वाइंट पेन के प्रॉब्लम्स है उसमें अगर हमने मेदोहर गुग्गुल को लिया तो उसमें हमने अगर रासना सप्तक क्वाथ या महारासनादि क्वाथ के साथ दिया, एक ही दवाई है लेकिन अनुपान बदल के वात रोगों को शमन करती है और बहुत अच्छा फायदा करती है। वहां पे स्त्रोतोजन्य संप्राप्ति है उसको ठीक कर देती, लेखन कार्य करती है, उपस्तंभित वायु जो है उसको वो शमन कर देती है और निरुपस्तंभित वायु है उसमें भी फायदा करती है हर तरह के, क्योंकि गूगल है वो वेदना शामक है, लेखन कार्य करता है। तो यह असली में आप लोगों को ना, यह जो मैं बता रहा हूँ वो आपको कोई भी बुक में नहीं मिलेगा। आप कोई भी बुक देखिए, आयुर्वेद सार संग्रह देखिए, कोई भी बुक देखिए, मेदोहर गूगल के बारे में वर्णन तो ऐसे एडवर्टाइज होता है लेकिन कोई बताता नहीं है कि अलग-अलग अनुपानों से इसका उपयोग कहाँ कहाँ हो सकता है। जो मैं बता रहा हूँ वो मेरे आदरणीय गुरुजी से मैंने लिया है, जो भी ज्ञान है वो मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। तो इसमें क्या करना है कि जितने भी वात विकार है उसमें रासना सप्तक क्वाथ या महारासनादि क्वाथ के साथ अगर मेदोहर गुग्गुल दिया तो ज्वाइंट पेन में बहुत अच्छा फायदा हो जाता है। अगर वात रक्त का बीमारी है जो गाउटी अर्थराइटिस रहता है, यूरिक एसिड बहुत ज़्यादा बड़ा होता है और वातरक्त में कैसा होता है कि आघातजन्य होती है और वात और रक्त दोनों आवृत होते हैं, स्रोतस जो रहते हैं वह अवरुद्ध हो जाते हैं। रक्तावृत वात और रक्तावृत वात और वातरक्त में थोड़ा थोड़ा डिफरेंस रहता है। वातरक्त में क्या रहता है कि पैरों की उंगलियों में वायु जो रहता है वो अटका हुआ रहता है और उसको आवरण करके रक्त रहता है, या कभी कभी रक्त को आवरण करके वात रहता है। और वातवर्धक आहार विहार का सेवन होता है, रक्त को दुष्टि करने वाले आहार विहार का सेवन होता है और वह पैर की उंगलियाँ में जाके वहाँ जमा होता है, ब्लड का सर्कुलेशन नहीं होता है। ऐसे जो कंडीशन रहती है। और वातरक्त के दो टाइप रहते हैं, उत्तान वातरक्त और गंभीर वातरक्त, ये आप लोगों ने पढ़ा है। और थोड़ा भी आघात हो जाते हैं तो वहां पे रक्त की संचिति होती है और फिर वह और ज्यादा पेनफुल हो जाता है। उसमें चिकित्सा में सबसे अच्छा है तो रक्तमोक्षण बताया है। लेकिन अगर मेदोहर गुग्गुल को आपने अगर गुड़ुची के क्वाथ के साथ दिया, गुड़ुची जो है वो वातरक्त की सर्वश्रेष्ठ दवाई है, तो गुड़ुची के क्वाथ के साथ मेदोहर गुग्गुल दिया तो ये क्या करेगा कि आम का पचन करेगा, लेखन कार्य करेगा और जो भी स्रोतोरोध है उसको सबको खोल देगा। और गुड़ुची खुद ही इतनी सर्व सामर्थ्यमान रसायन द्रव्य है कि तिक्त रस से क्या करती है कि पित्त का शमन करती है, वायु का शमन करती है। तो इसीलिए मेदोहर गुग्गुल के साथ ये जो है गुड़ुची का क्वाथ है या गुड़ुची का स्वरस है, वह सब देने से बहुत अच्छा फायदा होता है वात रक्त में। आप लोग दीजिए और बहुत अच्छा फायदा होता है। ऐसे ही अगर मेदो वृद्धि है, मतलब बहुत ज़्यादा चर्बी बढ़ गया है, और अभी क्या है आप लोग को मैं कल डिटेल में मेदोवृद्धि के बारे में बताऊंगा, ओबेसिटी के बारे में डिटेल में बताऊंगा। आज मैं बस मेदोहर गुग्गुल के बारे में बताया बता रहा हूँ। कल मैं बहुत सारे द्रव्य बताऊंगा जो मेदोवृद्धि में हम लोग देते हैं तो बहुत अच्छा फायदा होता है। वह दिन में लेक्चर होगा, मैं उसका टाइम अपडेट कर दूंगा। तो मेदोवृद्धि जब होती है ना तो शहद के साथ अगर इसका प्रयोग किया जाए तो ये मेद का शरण करता है और शहद जो होता है वो कफ का लेखन करता है, कफ का शरण करता है, तो इसीलिए शहद के साथ मेदोवृद्धि में मेदोहर गुग्गुल देने से फायदा होता है। फिर उसके बाद में पांडु रोग जब होता है, मतलब जब खून की कमी हो जाती है, रस धातु अच्छा नहीं बनता, रक्त धातु अच्छा नहीं बनता, पांडु रोग हो जाता है, तब क्या करना है कि गोमूत्र से, गोमूत्र के साथ में अगर मेदोहर गुग्गुल को दिया जाए तो ये क्या करेगा कि स्रोतोरोध को दूर कर देगा, क्लेद जो है उसको निकाल देगा और जो शिथिलता है धातुओं में, अब इसमें घटक द्रव्य देखिए तो त्रिकटु है, फिर चित्रक है, फिर उसके बाद में त्रिफला है, मुस्ता है, वायुविडंग है और शुद्ध गुग्गुल। यह जो छह चीजें उतना ही जितना एक एक पल मात्रा में ये लिया है उतना ही छह गुना ये डाल दिया है, गुग्गुल डाल दिया है। तो ये क्या करता है कि पांडु रोग में जो अग्नि मंद रहता है, पित्त का प्रकोप हुआ रहता है, स्रोतोरोध हुआ रहता है और रस और रक्त धातु अच्छा नहीं बन रहा होता है, तो यह क्या करता है मेदोहर गुग्गुल में जितने भी त्रिकटु त्रिफला, ये त्रिकटु में का बहुत ज़्यादा यूज है कि वह रस की अग्नि को अच्छा कर देता है, रक्त की अग्नि को अच्छा करता है, मेद को वो कम करेगा। और दूसरा दूसरे जो धातु रहते हैं जैसे ये रहता है।
मतलब अस्थि मज्जा शुक्र, उसको अच्छा कर देगा। तो ये बैलेंस कर देता है और मेन रस और रक्त धातु अच्छा बनता है। तो इसलिए गोमूत्र के साथ, और गोमूत्र जो है वो क्षार है तो जितना भी वहाँ अवरोधात्मक संप्राप्ति है उसको वो खोल देता है और ब्लड अच्छे से बनने लगता है। इसलिए पांडु रोग में मेदोहर गुगुल को गोमूत्र के साथ देने से बहुत अच्छा फायदा होता है। उसी तरह से अगर कुष्ठ रोग हुआ है तो मैंने अपने प्रैक्टिस में देखा भी है, जितना भी हमारे पास लेप्रेसी के पेशेंट आते हैं या फिर सोरियासिस के पेशेंट आते हैं, अलग-अलग त्वचा विकारों के पेशेंट आते हैं, तो उसमें नीम के छाल की क्वाथ के साथ, मतलब नीम के छाल का क्वाथ के साथ अगर दिया ना, पेशेंट को बोलना है कि आप नीम का पेड़ का छाल निकालिए और उसका काढ़ा बना के और यह हमारी दवाई के साथ प्रयोग करिए, तो हम लोग उनको दो-दो गोली देते हैं या तीन-तीन गोली देते हैं। आप लोग बोलेंगे कि मेदोहर गुग्गुल क्यों दे रहे हैं, तो मेदोहर गुग्गुल में जो घटक द्रव्य है त्रिकटु है, इसका नाम केवल मेदोहर गुग्गुल है, लेकिन इसके कंटेंट जो है ना वो क्लेद को शोषण करते हैं। तो त्रिकटु है, त्रिफला है, मुस्ता है, वायविडंग है और यह और गुग्गुल है, तो ये क्लेद को कम करता है। और जो संप्राप्ति हुई है, एंटी इंफ्लेमेटरी जो गुण है गुग्गुल का और ये त्रिकटु त्रिफला ये सब का, तो वह इन्फ्लेमेशन को कम कर देता है स्किन का, तो फिर ना अपने आप ही कुष्ठ रोग में फायदा होता है। और नीम जो है वो खुद ही कुष्ठघ्न गण में आता है, तो इसीलिए, और खुजली को भी ये कम कर देता है, जो कोई भी तरह से स्किन डिसऑर्डर हुआ, रैशेस हुआ, तो इसलिए मेदो और गुग्गुल को नीम के छाल के क्वाथ के साथ देने से बहुत अच्छा फायदा होता है, पेशेंट बहुत जल्दी रिकवर करते हैं। मेरे पास ऐसे ऐसे पेशेंट आए ना कि जिनको पैरों में सोरायसिस हो गया था और वजन भी बहुत ज़्यादा था, तो मैंने मेदोहर गुग्गुल को त्रिफला के क्वाथ के साथ दिया, कभी नीम के क्वाथ के साथ दिया, नीम के छाल के क्वाथ के साथ दिया, तो पेशेंट का वेट भी कम हुआ और स्किन भी अच्छा हो गया। वो पूछे कि आप क्या ऐसा दवाई दिए कि दोनों बीमारियां ठीक हुई, तो उसमें युक्ति लगाया था कि नीम के छाल के क्वाथ का प्रयोग किया था। और जो मैं बोल रहा हूँ ना, जो भी मैं बोल रहा हूँ वह केवल किताबी ज्ञान नहीं बोल रहा हूँ या केवल नोट्स से नहीं बोल रहा हूँ, यह मैंने दिया है 19 इयर्स के प्रैक्टिस में, मुझे पता है कि रिजल्ट आता है, वही चीज़ मैं आप लोगों को भी प्रोत्साहित कर रहा हूँ कि आप लोग भी दीजिए, बहुत अच्छा फायदा होता है। उसके बाद में अगर बहुत ज़्यादा स्वेलिंग है, शोथ है, बहुत ज़्यादा मतलब पूरा पैरों में सूजन है और ये है शूल है, तो उसमें क्या करना है, पेन भी बहुत ज़्यादा है, तो जो पीपल होता है, पीपल का पेड़ जो रहता है, कहीं भी आप लोगों ने देखा पीपल के बड़े-बड़े पेड़ होते हैं, तो उसको बोधि वृक्ष बोलते हैं, तो वो पीपल का पेड़ लेके आइए और उसका पीपल के पत्ते लेके आइए या उसका पंचांग लेके आइए, छाल या कोई भी चीज़ लेके आइए, और पीपल के क्वाथ के साथ में अगर हमने मेदो और गुग्गुल दिया तो शोथ को ये ठीक कर देता है, शूल को ठीक कर देता है, मतलब स्वेलिंग को भी ठीक करता है और पेन किलर भी है और बहुत अच्छा फायदा होता है। हम लोग को पता ही नहीं कि जो हमारे गांव में पीपल के पेड़ होते थे तो उसका क्यों महत्व रहता था। पीपल का पेड़ जो है ना वो 24 घंटे ऑक्सीजन देता है।
दूसरे वृक्ष है ना, वो दिन में ऑक्सीजन देते हैं और फोटोसिंथेसिस करते हैं और रात को कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं। लेकिन पीपल का वृक्ष इतना अच्छा है, उसके पत्ते भी हिलते हैं ना तो प्योर ऑक्सीजन। आप लोग पीपल के पेड़ के नीचे जाके खड़े हो जाइए थोड़ी देर, प्योर ऑक्सीजन मिलता है और बहुत अच्छा। मतलब हमारे पूना में ना पीपल के पेड़ बहुत सारे हैं, तो यहाँ पर ना शुद्ध हवा रहती है। इसलिए यहाँ का जो वातावरण है, पुणे का वातावरण जो है ना, गर्मी में ज़्यादा गर्म नहीं होता है और ठंडियों में ज़्यादा ठंडी नहीं होती है, सम रहता है। इसीलिए ना पीपल का वृक्ष का हमारे और ऐसा ग्रंथों में बताया है, धार्मिक ग्रंथों में बताया है, पुराणों में बताया है कि अग्नि देवता जो थे वह अश्व का रूप धारण करके और पीपल में चले गए और पीपल में उनका वास है अग्नि देवता का। इसलिए हमारे जो गुरुजी और मतलब आयुर्वेद के बहुत सारे ग्रंथों में ऐसा बताया है कि जिनको बुद्धि स्मृति बढ़ानी है तो वो क्या करे कि हर रविवार को, हर रविवार को सूर्य का दिन होता है, तो सूर्य के दिन में ही मेधाग्नि को बढ़ाने के लिए, मेमोरी अच्छा करने के लिए पीपल के पेड़ के पास जाना है, पीपल के पत्ते तोड़ने हैं और उसका पत्तल बनाना है, जो प्लेट टाइप रहता है, पत्तल बनाना है और उसमें सारस्वत चूर्ण लेके जाना है हम अपने क्लिनिक से, सारस्वत चूर्ण और चावल और घी और सारस्वत चूर्ण ये मिक्स करके पीपल के पत्तों में ही खाना है और पीपल के पेड़ के नीचे ही खाना है। तो उससे ना बुद्धि, स्मृति, एकाग्रता सब बढ़ जाती है। हमारे सर हमें सिखाते हैं, हम लोगों ने भी अपने पेशेंट को दिया, बहुत अच्छा फायदा होता है। तो यहाँ पर किसी भी पेशेंट को शूल और शोथ है, पूरे बॉडी में पूरा स्वेलिंग आया है और बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, तो उसमें मेदोहर गुग्गुल को पीपल के क्वाथ के साथ देना है, बहुत अच्छा फायदा होता है। अग्नि को बढ़ा देता है, शोथ की संप्राप्ति को ठीक कर देता है, शूल को ठीक कर देता है। तो ये देखिए इतना हमार, और यह जो ज्ञान है यह केवल आयुर्वेद के पास है। एलोपैथी साइंस ये नहीं बताएगा कि पीपल के पेड़ में इतना अच्छा अच्छा चीज है। इसलिए ना आयुर्वेद पढ़ना चाहिए और उसका प्रैक्टिकली अप्लाइड प्रयोग करना चाहिए, बहुत अच्छा फायदा होता है। अब नेत्र रोग जब होते हैं, आंखों का प्रॉब्लम रहता है, तो इसमें बताया है, मैं जो भी बता रहा हूँ ना ये साइंटिफिकली मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि क्यों देना है, किस लिए देना है, ऐसे ब्लाइंडली नहीं बता रहा। तो नेत्र रोग जब रहते हैं ना तो क्या बताया है कि नेत्र चक्षुष तेजोमयम विशेषा श्लेष्मतो भयम। चक्षु जो है ना आलोचक पित्त का स्थान है और वहां पे तेज महाभूत से बना हुआ है और मज्जा धातु से आंखें बनी है, तो उसमें ना श्लेष्मा जो रहती है उससे बहुत ज्यादा भीति रहती है, मतलब बहुत ज्यादा भय रहता है कि आंखों को वो डैमेज करेगा, इन्फ्लेमेशन करेगा, इसलिए अंजन लगाने को बोला है दिनचर्या में। लेकिन अगर हमने मेदोहर गुग्गुल को नेत्र रोगों में त्रिफला के काढ़ा के संग दिया, तो त्रिफला जो है आप लोगों को पता है कि चक्षुष्य है, आंखों के लिए बहुत बेस्ट है। तो यहाँ पर मेद मेदोहर गुग्गुल जो है वह क्या करता है, क्लेद का शरण करता है, जो भी पानी एक्स्ट्रा जमा है, कफ वगैरह है, तो वहां पर त्रिफला के काढ़ा के साथ अगर मेदोहर गुग्गुल दिया ना, इतना अच्छा फायदा होता है, इतना अच्छा फायदा होता है, आंखें अच्छी हो जाती है। और जो भी इन्फ्लेमेशन, कंजक्टिवाइटिस वगैरह है तो उसका प्रयोग मेदोहर गुगुल को त्रिफला काढ़े से दिया तो बहुत अच्छा फायदा होता है। उसी तरह से उदर रोग जब रहते हैं, जिसमें क्या रहता है कि अग्निमांद्यता रहती है, मल की संचिति हो रही है और फैटी लीवर जैसे कंडीशन है, कोई भी उदर रोग है या लीवर एनलार्जमेंट है, तो उसमें मेद जो रहता है उसका जहाँ जहाँ पे इन्वॉल्वमेंट रहता है, या उदर रोग अगर जलोदर की स्थिति भी आ रही है, तो अगर हमने ये मेदोहर गुगुल को अगर हमने पुनर्नवा के क्वाथ के साथ दिया, अब यहाँ पर आप लोग बोलेंगे कि मेदोहर गुगुल क्यों देना है उदर रोगों में, जलोदर में क्यों देना है, तो इसके कंटेंट्स देखिए, तो इसमें त्रिकटु है। त्रिकटु क्या होता है, वह आम का पचन करता है, दीपन पाचन रहता है, वायु का अनुलोमन करता है। और वायु का अनुलोमन क्यों करेगा, वायु जो मूढ़ वायु जो रुकी हुई है वह जब दीपन पाचन होगा, मल का भी पाचन करेगा, तो वह अपने आप पेट साफ होने लगता है। और त्रिकटु का हो गया, फिर त्रिफला डाला है मेदोहर गुगुल में, तो यह भी जो रहता है वह लेखन कार्य करता है। तो वहां जो संघात हुआ है, स्त्रोतोरोध हुआ है उदर रोगों में, उसको ये खोल देता है और सारक रहता है। त्रिफला डालने से पेट साफ अच्छे से होता है, तो यह है। फिर मुस्ता है, आम पाचन करता है, विडंग है वो दीपन पाचन है, और यह चित्रक है वो भी अग्नि बढ़ाता है, और गुगुल है वो लेखन कार्य करता है। इसलिए उदर रोगों में, हर तरह के उदर रोगों में, या हिपेटोमेगाली हो गया, फैटी लीवर हो गया, उन सब में अगर हमने इसको पुनर्नवा के क्वाथ के साथ दिया, बहुत अच्छा फायदा होता है। आप लोग भी देखे देखिए, बहुत अच्छा फायदा होगा। उसी तरह से वात रोग अगर बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है, सर्वांग वात है, एकांग वात है, पक्षाघात है, हर तरह के वात रोग है, उसमें हम, या योनि व्यापत है, तो उसमें ना कुछ अनुपान बताए हैं हमारे सर के नोट्स में है, मैंने ये प्रैक्टिकल यूज किया है, आप लोग को भी मैं बता रहा हूँ, आप लोग भी करिए। मैं जो बता रहा हूँ ना, मेरा कब, कभी कम नहीं होगा, उल्टा ये होगा कि मैं और इस पर एनालिसिस करूंगा, तो आप लोग भी करिए। इसमें है कि रासना लेना है, गुड़ूची लेना है, एरंडमूल लेना है, दशमूल लेना है, प्रसारणी और अजवाइन के क्वाथ के साथ वात रोगों में अगर दे दिया तो ना ये मेदोहर गुगुल जो है ना वात रोग को शमन करता है। मैं फिर से बताता हूँ, रासना, गिलोय, एरंडमूल, दशमूल, प्रसारणी और अजवाइन, इसका क्वाथ के साथ अगर दिया तो बहुत सारे ऐसे पेशेंट आती है ना, तो उनको क्या होता है कि बहुत ज़्यादा वेट होता है, ओवर वेट होती है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि मेंसेस नहीं आते हैं। मेदावृत वात की वजह से क्या होता है, मेद आवृत वात, उसकी वजह से क्या होता है पीसीओडी का प्रॉब्लम हो गया या स्थूलता बहुत ज़्यादा हो गई। तो मेदोरोग के बारे में मैं कल अच्छे से विस्तार से बताऊंगा। तो उसमें ना मेंसेस ही नहीं आते हैं, या एमेनोरिया हो जाता है, या वाइट डिस्चार्ज होते हैं, मेद की वजह से पूरा सर्कुलेशन है वो कम हो जाता है। मेद।
लगता है, स्रोतोरोध जो है वह खुलने लगता है। और उसमें अगर हमने रासना, गुड़ुची, एरंडमूल, दशमूल, प्रसारणी, वात शामक द्रव्य दिए तो मेदावृत वात, मेद का भी शरण कर रहा है मेदो और गुगुल, और वायु जो बढ़ा हुआ है तो ये वात शामक द्रव्य है रासना, गिलोय, एरंडमूल, दशमूल, प्रसारणी और अजवाइन, यह वायु का शमन करते हैं, अग्नि को प्रदीप्त करते हैं। तो मेद धातु अग्नि जो है, जो बढ़ी हुई अग्नि है विकृत, और जो मेद ही बना रही है वह सब शांत हो जाएगी, बैलेंस हो जाएगी, और दूसरा दूसरे अग्नि प्रदीप्त हो जाएंगे तो सभी धातुओं का पोषण होगा और उसकी वजह से अच्छा रस बनेगा, अच्छा रक्त धातु बनेगा, अच्छा आर्तव बनेगा, तो मेंसेस का जो है ब्लड मेंस्ट्रुएशन वह फ्लो अच्छा हो जाएगा, तो पेशेंट को बहुत अच्छा फायदा होता है। इसी इसी के वजह से मैंने ये बताया कि योनि रोगों में अच्छा करता है, योनि व्यापत में अच्छा काम करता है। जो भी वात विकार है और स्थूलता के वजह से हुए हैं, मोटापे की वजह से हुए हैं, वह सब में इसका बहुत ज़्यादा फायदा होता है। जहाँ भी वायु का विकार है और मोटापा एक बीमारी है, वहाँ पर ये मेदोहर गुगुल को युक्ति से देना चाहिए। उसी तरह से पित्त रोग हुआ है, बहुत ज़्यादा पित्त दोष प्रकुपित हुआ है और उष्ण उष्णता, तीक्ष्णता और द्रवता बढ़ी हुई है, ऐसे पित्त रोगों की शांति के लिए जीवने गण की दवाइयाँ देनी है। तो जीवने गण में क्या आता है? जीव, ऋषभक, मेदा, महामेदा, काकोली, शिर काकोली, मुदगपर्णी, माशपर्णी, जीवंती, यष्टि मधु। इसका अगर काढ़ा के साथ दे दिया या फिर किसी एक में से जो भी मिलता है, मुदगपर्णी, माशपर्णी, जीवंती, इस किसी एक के साथ दे दिया, या फिर ऑप्शन में वासा ले लिया या लाल चंदन ले लिया या मुनक्का ले लिया या कुटकी ले लिया, खजूर ले लिया, फालसा, यह सब में से जो भी चीज़ मिले, मैं फिर से बता देता हूँ, जीवने गण की दवाइयाँ लेनी है, अगर दसों की दस मिल जाती है या अष्टवर्ग भी मिल गया, आठ चीज़ें मिल गई, वह ले लीजिए, या फिर वासा ले लीजिए, लाल चंदन जो पित्त का शमन करने वाली दवाई है, फिर उशीर ले लीजिए, फिर मुनक्का, कुटकी, फालसा, जीवक और ऋषभक, ये सब में से मधुर तिक्त कषाय रसात्मक द्रव्यों के साथ अगर हमने मेदोहर गुगुल को दिया। अब मेदोहर गुगुल क्यों देना है? क्योंकि वह क्या करता है कि जो भी वहां पे आम संचिति हो गया है, आम की संचिति की वजह से पित्त बढ़ रहा है, पित्त का जो सर्कुलेशन है वो रुक गया है और आवृत तत्व ऐसे हो गया है मेद की वजह से और अग्निमांद्यता की वजह से। तो मेदोहर गुगुल में जो त्रिकटु है, त्रिफला है, विडंग है, मेन त्रिकटु, चित्रक, विडंग और मुस्ता, यह आम का पचन करता है, स्रोतोरोध को दूर कर देता है और गुगुल भी लेखन कार्य करता है। उसका फायदा यह होता है कि पित्त का शमन हो जाता है, क्योंकि वहां आम जो है, सामता जो है, साम पित्त, वह पच जाएगा, तो उसके वजह से, और यह हम अनुपान दे रहे हैं जीवने गण की दवाइयां, तो ये पित्त शामक द्रव्य हैं, तो इसके वजह से क्या होगा कि पित्त के जितने भी व्याधियां हैं वह सब ठीक हो जाती हैं। इसी तरह से जैसे वातरक्त में फायदा हो रहा है, फिर विसर्प रोग में होता है, रक्त पित्त में हो रहा है, यह सब में फायदा होता है। उसी तरह से कफ रोग जो रहता है, जो कफ के वजह से बढ़ने की वजह से हो रहा है, तो उसमें क्या करना है कि कफ बढ़ जाता है तो कुछ कुछ ऐसे स्त्रोतोरोध हो जाते हैं, कफ पूरा संचित रहता है, श्वास कास की व्याधियाँ होती है, जो मोटे लोग रहते हैं उनको बहुत जल्दी खांसी हो जाती है या फिर वो चल नहीं पाते, उनको सांस फूलने लगता है, तो उन सब में मेद का भी शरण करना है, मेद का भी पाचन करना है, कफ का भी पाचन करना है, इसीलिए त्रिकटु लेना है। क्या क्या अनुपान ले सकते हैं, तो ऑप्शन में बहुत सारा बता रहा हूँ। त्रिकटु के काढ़ा के साथ दे सकते हैं, गोमूत्र के क्वाथ के साथ दे सकते हैं, नीम की छाल के साथ दे सकते हैं, पुष्कर मूल के क्वाथ के साथ दे सकते हैं, गुड़ूची के साथ दे सकते हैं, अजवाइन के साथ दे सकते हैं, पिपली मूल के क्वाथ के साथ दे सकते हैं। तो यह कफ रोग को शांत करता है। मैं फिर से बताता हूँ, त्रिकटु ले सकते हैं, गोमूत्र ले सकते हैं, नीम की छाल ले सकते हैं, पुष्कर मूल ले सकते हैं, गुड़ूची ले सकते हैं, अजवाइन ले सकते हैं, पिपली मूल के क्वाथ के साथ अगर हमने मेदोहर गुग्गुल दिया, कफ रोग की शांति में कफ रोग जो है वो पूरी तरह से ठीक हो जाता है। यह गारंटी है, जो चीज मेरे गुरुजी ने बताया है इतने साल के प्रैक्टिस में, वह हम लोग भी प्रयोग करते हैं और सच में फायदा होता है। आप लोग भी अपने प्रैक्टिस में प्रयोग करिए, बहुत फायदा होगा, बहुत फायदा होगा। इसी तरह से जहां जहां मेद का, मेद धातु का इन्वॉल्वमेंट है और कुछ कुछ बीमारियां हो रही हैं, जैसे व्रण रोग है, फिर नासूर की बीमारी है, फिर ग्रंथि रोग है, गलगंड हो गया है, गंडमाला हो गया है, और ये क्या बोलते हैं, ग्वाइटर हो गया है, या फिर अर्बुद हो गया है, या प्रमेह रोग है, यह सब में मेद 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 जरूर रहता है। अर्बुद रोगों में भी आप लोगों ने देखा होगा कि मेद धातु का इन्वॉल्वमेंट है, प्रमेह रोग में भी मेद धातु ही दूषित होता है, गंडमाला में भी यही होता है, फिर गलगंड जो रहता है उसमें भी मेद धातु रहता है, ग्रंथि रोग में भी मेद धातु रहता है, नासूर रहता है उसमें भी रहता है, व्रण में भी रहता है। सारे जो मेद धातु के इन्वॉल्वमेंट से है उसमें मेदोहर गुगुल को त्रिफला के क्वाद क्वाथ के साथ अगर दिया तो वह मेद जो विकृत बढ़ा हुआ है उसको शांत कर देगा और संप्राप्ति भंग करके अर्बुद में, फिर प्रमेह रोग में, सभी में फायदा करता है। इसलिए मेदोहर गुगुल का फायदा बहुत अच्छा होता है। फिर खुजली आ रही है और पिड़का है, खुजली क्यों आती है कि क्लेद बहुत ज्यादा रहता है, और पीड़काएं क्यों रहती हैं, क्योंकि मेद और मांस, रक्त, यह सब का इन्वॉल्वमेंट रहता है। लेकिन वहां पर कुछ ऐसी दवाएं दे जो मेद धातु को कम करे, तो इसलिए मेदोहर गुगुल को दारू हल्दी और पटोल पत्र के क्वाथ के साथ अगर दिया, पटोल आप लोगों को पता है, परवल जो रहता है उसके पत्ते, और वो भी कड़वा वाला अगर दिया तो वो ज्यादा फायदा करेगा। और दारू हल्दी जो रहता है दारवी, उसके क्वाथ के साथ और पटोल पत्र के क्वाथ के साथ अगर मेदोहर गुगुल दिया तो खुजली को ठीक कर देगा, पिड़काएं को ठीक कर देगा और बहुत अच्छा फायदा होता है। आप लोग भी अपने प्रैक्टिस में ये सारे योगों का प्रयोग करके देखिए अलग अलग अनुपान से, बहुत अच्छा फायदा होगा। उसी तरह से जलोदर होता है या किलास कुष्ठ रहता है, तो किलास कुष्ठ में व्हाइट पैचेस जैसे आ जाते हैं या फिर स्किन का डिस्कलरेशन होता है और उसमें भी मेद धातु का इन्वॉल्वमेंट रहता है। मेद धातु रहेगा और इसीलिए हम लोग मेदोपाचक वगैरह दवाइयाँ देते हैं। लेकिन अगर मेदोहर गुगुल दिया और उसके साथ में अनुपान में हरितकी दे दिया, पुनर्नवा दे दिया, दारू हल्दी दे दिया, गोमूत्र दे दिया और गुड़ूची का क्वाथ दे दिया। फिर से मैं बताता हूँ, हरितकी दे दिया, पुनर्नवा दे दिया, दारू हल्दी, गोमूत्र और गुड़ूची के क्वाथ के साथ अगर मेदोहर गुगुल दे दिया तो ना जलोदर को भी ये पूरी तरह से ठीक कर देता है, पूरी तरह से गारंटीड पूरा ठीक करता है। और किलास कुष्ठ में भी कलर जो है पिगमेंटेशन, वाइट पैचेस आ गए, वह भी ठीक होने लगता है। इसका प्रयोग आप लोग करिए, बहुत अच्छा फायदा होगा। तो यह न त्रिदोषघ्न बताया है, वात का भी शमन करता है, पित्त का भी करता है, कफ का भी शमन करता है। तो यह रसायन सभी प्रकार के वात व्याधियों में अनुपान बदल बदल के अगर किया जाए बहुत अच्छा फायदा होता है। उसी तरह से आमवात की बीमारी रहती है तो यह आम का भी पचन करता है और वात को भी शमन करता है, इसलिए आमवात में भी इसका प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। उसी तरह से अपस्मार की बीमारी है जिसमें संज्ञावह स्रोतस जो है वह अवरुद्ध हो गया है, तो संज्ञावह स्रोतस जब अवरुद्ध हो गया है तो जो गुगुल रहता है ना उसका बहुत ज़्यादा महत्व रहता है। और त्रिकटु, त्रिफला, ये सब दवाइयाँ जो रहती हैं वह सूक्ष्म स्रोतोगामी रहती है और जो संप्राप्ति रहती है जो अपस्मार ला रही है। अपस्मार क्या होता है? स्मृति अपगम, मतलब स्मृति का नाश होता है और वहां पर क्या होता है कि शॉर्ट सर्किट होने लगता है, मिर्गी के झटके आने लगते हैं। तो अपस्मार में हम लोग इसको महाकल्याणक घृत के साथ अगर दें, कफज अपस्मार में, तो महाकल्याणक घृत के साथ दे, ब्राह्मी घृत के साथ दे, महापंचगव्य घृत के साथ अगर दिया, बहुत अच्छा फायदा होता है। मेदो और गुगुल केवल चर्बी को ही नहीं कम करता है, वहाँ जो जो बीमारियों में अनुपान बदल के दिया है या ब्राह्मी के स्वरस के साथ दिया, ब्राह्मी घृत के साथ दिया, बहुत अच्छा फायदा होता है। पेशेंट का अपस्मार पूरी तरह से ठीक हो जाता है। इसी तरह से पक्षाघात है, पक्षाघात है, तो पक्षाघात में क्या होता है कि सिरा और कंडरा वह जो रहती है वो निष्ठि ये हो जाती है, शिथिलता आ जाती है, हाथ पैर उठा नहीं पाते हैं, वायु बहुत ज़्यादा प्रकोपित हुआ रहता है और उसमें पक्षाघात हेतु सस्नेह विरेचनम बोला ही है, तो उसमें हम विरेचन जब दे देते हैं उसके बाद में स्नायु और शिराओं को ताकत देनी है। अब क्या रहता है, पेशेंट जो पैरालिटिक रहता है वह बहुत देर तक सोया रहता है तो उसमें मेद धातु बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, वह मोटा होने लगता है और जो भी खाता है भूख तो लगती है लेकिन मेद धातु बनता है, तो वहाँ पर मेद का शरण होना बहुत ज़रूरी है, मेद का लेखन होना बहुत ज़रूरी है, वेट लॉस होना बहुत ज़रूरी है। ऐसे जो स्थूल पेशेंट होते हैं पक्षाघात के, उसमें अगर मेदोहर गुगुल को दिया जाए, जो भी हम दवाइयाँ दे रहे हैं, एकांगवीर रस या महारसनादिक्वाथ, दशमूलादिक, दशमूलारिष्ट वगैरह जो भी दवाइयाँ दे रहे हैं उनके साथ में रसराज रस वगैरह के साथ, तो वह क्या करेगा, मेद जो बढ़ा हुआ है उसको कम कर देगा और ये मेडिसिन को आगे जाने में सहायता करेगा। इसलिए मेदोहर गुगुल का पक्षाघात में बहुत ज़्यादा उपयोग रहता है। इसी तरह से जो संधिवात रहता है, अब जो लोग बहुत ज़्यादा मोटे रहते हैं उनका ऊपर का जो शरीर रहता है वो बहुत ज़्यादा रहता है और वो सारा घुटनों पे लोड बेयरिंग की तरह प्रभाव डालता है, तो उनके संधिवात का प्रॉब्लम रहता है। तो मेदोहर गुगुल जब देते हैं तो वेट लॉस होने लगता है और वेट लॉस होता है ना तो जॉइंट पेन में जो प्रेशर पड़ रहा है जॉइंट्स पे वह कम हो जाता है, तो ऑस्टियोआर्थराइटिस में रिलैक्स हो जाता है। थोड़ा स्लो काम करेगा लेकिन यह ना वेट लॉस करते करते संधियों को बहुत अच्छा फायदा करता है। और भी दवाइयाँ दीजिए, लेकिन मेदोहर गुगुल जरूर दीजिए, वेट लॉस करेगा तो बहुत ज़्यादा फायदा होगा। कोई भंग कर देता है और वातरक्त में भी मेदोहर गुगुल का काम होता है। उसी तरह से उदावर्त नाम की बीमारी है, जिसमें वेगों को धारण करने से वायु ऊपर चला जाता है और उदावर्त करता है। तेरह प्रकार के उदावर्त बताएं तो यह क्या करता है, मेदोहर गुगुल जो है ना वो गुगुल होने की वजह से सारक है, पेट अच्छे से साफ होता है सुबह शाम, और उसमें चर्बी गिरता है। आप लोग अगर देंगे ना, अगर मेदोहर गुगुल देंगे, पाँच पाँच गोली सुबह शाम दीजिए, तो पेशेंट ये बोलते हैं कि हमें ना नेक्स्ट डे जो ये स्टूल निकल रहा है, मल प्रवृत्ति हो रही है, उसके साथ में चर्बी गिर रहा है, तो यह ना पेट अच्छे से साफ करता है। जब पेट साफ करेगा तो वायु जो बढ़ा हुआ है ऊपर उदावर्त में, वह अपने नॉर्मल मार्ग में आ जाएगा, तो फिर अनुलोमन गति से होने लगेगा, तो उदावर्त में भी बहुत अच्छा फायदा करता है। उसी तरह से मेदोवृद्धि में तो ये काम करेगा ही। हृदय जब जकड़ जाता है, वहां पर क्या होता है कि आम अवस्था आ जाती है, रस धातु रसव स्रोतस का मूल स्थान हृदय है, तो जब हृदय जकड़ जाता है, वहां आम संचिति होने की वजह से हृदय में ऐसा लगता है कि जैसे जकड़ गया, स्टिफनेस आ गया है, हृदय का पंपिंग अच्छा नहीं हो रहा है, तो वहां पर मेदोहर गुगुल को अगर दिया गया तो वो क्या करेगा कि आम का पचन करेगा, रस धातु को अच्छा करेगा, रक्त धातु को अच्छा करेगा, अग्नि को बढ़ाएगा, रसाग्नि को अच्छा करेगा, रक्ताग्नि को अच्छा करेगा। तब मेदोहर गुगुल दिया ना तो हृदय की जकड़ाहट ठीक हो जाती है, हृदय का पंपिंग अच्छा हो जाता है, इसलिए मेदोहर गुगुल देने से फायदा होता है। उसी उसी तरह से मंदाग्नि अगर रहे और केवल मेद की अग्नि अच्छी है और बाकी अग्नियां मंद है, जाठराग्नि भी अच्छी नहीं है, तो उसमें अगर मेदोहर गुगुल दे दिया तो बहुत अच्छा फायदा होता है। लेकिन मेदोहर गुगुल का एक साइड इफेक्ट है, अगर पेशेंट को ना हमने डेढ़ महीना दो महीना के बाद भी कंटिन्यू दिया मेदोहर गुगुल, पेशेंट को ना वॉमिटिंग सेंसेशन होने लगता है, मतलब जी मिचलाने लगता है। मेदोहर गुगुल से वो बोलते हैं कि हमें उसको देखते ही ना कुछ तो जी मिचला रहा है, इसलिए ओवरडोज नहीं होना चाहिए और ड्यूरेशन ज़्यादा नहीं होना चाहिए। हमें डेढ़ महीना दे के फोर्टी फाइव डेज दे के फिर ब्रेक देना चाहिए, फिर उसके बाद मेदोहर गुगुल देना चाहिए, फिर ब्रेक दे के फिर करना चाहिए। कंटिन्यू देंगे ना तो मेदोहर गुगुल से ये होता है नौशिया होने लगता है, अरोचक होने लगता है, इसलिए ये ध्यान में रखिएगा। तो यह अग्नि को भी अच्छा कर देता है, जो लिमिटेड टाइम में देना है उसमें बहुत ज़्यादा फायदा करता है। फिर श्वास रोग को ठीक करता है, कास रोग, खांसी को भी ये ठीक करता है। क्यों? क्योंकि इसमें त्रिकटु है, फिर मुस्ता है, वायुविडंग है, चित्रक है, तो ये कफ को ये कर देगा, पतला कर देगा और मेद धातु को भी कर देगा। तो खांसी में भी फायदा होता है, श्वास रोग में भी, अस्थमा जैसी प्रॉब्लम रहती है उसमें भी फायदा करता है। पुरुषों का जो वीर्य दोष रहता है, जो मोटे लोग रहते हैं ना, उनको बताया है अष्टोनिंदती अध्याय में बताया है कि जो स्थूल लोग रहते हैं, संतर्पण जन्य व्याधियों से ग्रसित रहते हैं, उनको जवोपरोध रहता है, मतलब मैथुन करने में असमर्थ रहते हैं। वह लोग जब जाते हैं अभी इसका एक फिजिकल कारण भी हो सकता है और एक स्थूल भी रहता है, सूक्ष्म भी रहता है। मेरे पास कुछ पेशेंट है जो कपल थे, जो बहुत मोटे थे, तो उनका पेट पूरा निकला था। आदमी का भी पेट जो था वो बहुत ज़्यादा निकला था प्रेग्नेंट लेडी की तरह, और उनकी वाइफ का भी था। तो वो एक तो जब संबंध करते थे इंटरकोर्स, तो वो कर ही नहीं पाते थे क्योंकि चर्बी आता था। तो एक फिजिकल ये कारण हो गया। जब मेदोहर गुगुल दिया तो वेट लॉस हो गया, तो फिर उनको करने को ईजी आया, फिर उनको संतान हो गई। यह एक फिजिकल हो गया। अगर हमने इसमें सूक्ष्म लेवल से देखा तो क्या होता है कि मेद की वजह से शुक्र वाहिनियां जो रहती है वो अवरुद्ध हो जाती हैं, स्पर्मेटोजेनेसिस अच्छे से नहीं हो पाता, पेशेंट ना करना चाहता है लेकिन कर नहीं पाता, उसका शुक्र भी नहीं निकल पाता और बहुत ज़्यादा वीकनेस रहती है उसको जब भी वो मैथुन करने को प्रवृत्त होता है तो। और उसमें बोला है मेदो रोग की चिकित्सा में कि वहाँ पे मैथुन करना है, रात्रि जागरण करना है, चिंता करना है, अपतर्पण वाली सारी चिकित्साएं करनी है, केवल वहाँ पर ही मैथुन करने को अलाउड किया है। तो वहाँ पर अगर हमने मेदोहर गुगुल दिया तो यह मेद का शरण कर देगा, मेद का लेखन कर देगा। और दूसरा बात है कि क्या होगा कि स्रोतस में अवरोध हुआ है वह सब खोल देगा, पेशेंट को ना फिर अपने आप वीर्य बनने लगता है, तो उसका स्पर्म जो है वो अच्छा हो जाता है। इसलिए जो ओलिगोस्पर्मिया के पेशेंट आते हैं, एजोस्पर्मिया के पेशेंट आते हैं और उनका स्थूलता मेन कारण है, तो उसमें आप सबसे पहले वेट लॉस कराइए और वो भी मेदोहर गुगुल से कराइए, पेशेंट का वीर्य शुद्ध हो जाता है और फिर वह अच्छा हो जाता है। इसी तरह से जो छोटे बच्चे रहते हैं वो आजकल बहुत ज़्यादा बाहर का जंक फूड वगैरह खाते हैं, तो छोटे बच्चों में भी मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। उनके जो खेलने कूदने का टाइम कम हो गया है, लैपटॉप और मोबाइल में, और फिर घर पे ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं, तो मोटे हो रहे हैं बच्चे, उनको भी हार्ट का प्रॉब्लम हो रहा है, उनको भी डायबिटीज़ हो रहा है, बीपी हो रहा है और स्ट्रेस बहुत ज़्यादा रहता है। तो वह सारे बच्चों में भी अगर आपने मेदो और गुगुल दिया बहुत अच्छा फायदा होगा। उसी तरह से स्त्रियों का रजोदोष, अगर रज अवरोध हुआ है, मेंसेस रुक गए हैं मेद के वजह से, तो यह रजोदुष्टि को भी ठीक करता है। तो एमेनोरिया की कंडीशन में बहुत अच्छा फायदा होता है, मेंसेस खुल के आने लगते हैं, इसी क्योंकि यह मेद को कम कर देता है, अग्नि को अच्छा कर देता है, तो इसीलिए रजोदोष में देना है। उसी तरह से शोथ रोग में जिसको बहुत ज़्यादा स्वेलिंग है ये मोटापे की वजह से, चला ही नहीं जा रहा है, पैर सूजा हुआ है क्योंकि एक्टिविटी नहीं है, तो उसमें अगर मेदोहर गुगुल को दिया जाए पुनर्नवासव के साथ या पुनर्नवा मंडूर के साथ या पुनर्नवादी क्वाथ के साथ अगर दिया जाए तो ये स्वेलिंग को भी कम करता है, शूल को भी कम करता है, चर्बी को भी कम करता है। इसको युक्तिपूर्वक हर बीमारी में देना है। कामला रोग जब रहता है, जॉन्डिस रहता है, तो उसमें क्या रहता है कि जो ये रहता है रुतपत कामला रहता है, उसमें कफ दोष बढ़ा रहता है और सेंट्रल बिलियरी डक्ट को ऑब्स्ट्रक्ट करता है, इसकी वजह से पित्त नहीं निकल पाता और तिल पिष्ट नहीं मल प्रवृत्ति होती है। तो वहां पर भी ऐसा चिकित्सा बताया है कि लेखन करने वाली दवाई देनी है, कफ का शमन करने वाली दवाई देनी है। तो वहाँ पर मेदोहर गुगुल को अगर दिया तो रुतपत कामला में बहुत ज़्यादा फायदा होता है। उसी तरह से जो बहुपित्त कामला है उसमें अगर हमने विरेचन दे दिया, यकृत को शुद्ध करने वाली दवाइयाँ दी, यकृत का यकृत उत्तेजक दवाइयों देने के साथ में अगर हमने मेदोहर गुगुल दिया तो जो मोटे लोग रहते हैं ना, उनमें अगर कामला हुआ है तो उनका जैसे जैसे वेट कम होगा, वेट लॉस होगा, उनका कामला भी ठीक होगा, हिपैटोमेगाली जो मतलब वहाँ पे इन्फेक्शन है वह भी ठीक हो जाएगा। तो यह मेद को ध्यान में रखते हुए हर बीमारी में जहाँ जहाँ हमें जरूरत है वहाँ पे मेदोहर गुगुल देना चाहिए। उसी तरह से कामला हो गया, कुष्ठ रोग मैंने बता दिया जहाँ क्लेद बहुत ज़्यादा होता है और मेद धातु का इन्वॉल्वमेंट होता है उसमें भी काम करता है। त्वचा रक्त मांस लसिका, ये चार दुष्य होते हैं कुष्ठ रोग में, और धातुओं में शिथिलता होती है, इन्फ्लेमेशन होता है, तो यह इन्फ्लेमेशन को ठीक करता है, इसलिए मेदोहर गुगुल का कुष्ठ रोग में बहुत अच्छा फायदा होता है। उसी तरह से नेत्र रोग जो रहते हैं, अभिसंध हो गया, अधिमंथ हो गया, मतलब ग्लोकोमा हो गया या कंजक्टिवाइटिस हो गया, जहां पर भी मेद धातु बढ़ा हुआ है, मेद धातु की विकृति हुई है और स्त्रोतोरोध हुआ है, वहां पर मेदोहर गुगुल अगर दे दिया तो ये क्या करेगा, क्लेद का पचन कर देगा, क्लेद को अच्छे से निकाल देगा और कफ दोष को कम कर देगा और नेत्र रोगों में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होने लगता है, बहुत अच्छा फायदा होता है। अधिमंथ में मैंने दे दिया है और भी दवाइयों के साथ दिया है। अधिमंथ में मैंने जैसे महात्रिफलादि घृत दिया, सप्तामृत लौ दिया, बृहत वास्कादि कषाय दिया, लेकिन मैंने मेदोहर गुगुल का मुझे पता था कि इसका फायदा वहाँ होता है और गुगुल जो है वो चक्षुष्य रहता है, आंखों के लिए अच्छा रहता है और श्लेष्मा को कम करता है, क्लेद को कम करता है, स्रोतोरोध दूर करके रक्त वाहिनियों को अच्छा कर देता है, ऑप्टिक नर्व को ताकत देता है। इसलिए ना यहाँ पर मैंने मेदोहर गुगुल देके देखा, बहुत अच्छा फायदा होता है नेत्र रोगों में, आप लोग दीजिए। वात रोगों में तो अच्छा ही काम करेगा। यह जो इसको ना, यह बहुत अच्छा दीपन पाचन कार्य भी करता है। दीपन पाचन मतलब यह हो गया कि किसी को भूख नहीं लग रही है, तो भूख नहीं लग रही है तो अगर हमने इसको त्रिकटु या पंचकोल चूर्ण के साथ में, पंचकोल के क्वाथ के साथ में मेदोहर गुगुल दिया ना, तो अग्नि को प्रदीप्त कर देगा और जो वहां पे स्त्रोतोरोध है उसको कम कर देगा और फिर क्या करेगा कि भूख अच्छी लगने लगेगी, पेट साफ होने लगेगा, आम का पचन हो जाएगा, इसलिए इसको देना चाहिए। तो यह वेट लॉस करता है और संतर्पण जन्य जितनी भी व्याधियां हैं, वो भले बवासीर हो गया या फिर रक्त दुष्टि हो गया या स्किन डिसऑर्डर हो गया, जो भी संतर्पण जन्य व्याधि है उसमें मेदोहर गुगुल का बहुत अच्छा फायदा होता है। और यह क्या करता है, आम दोष का नाशक है, वातग्न है, धातुओं का परिपोषण अच्छा करता है। जब मेद धातु कम हो जाएगा, मेद के अग्नि को बैलेंस कर देगा, तो रस रक्त धातु अच्छा हो जाएगा, मांस अच्छा हो जाएगा, अस्थि मज्जा शुक्र अच्छे हो जाएंगे, तो सभी धातुओं का परिपोषण अच्छे से होने लगता है। इसका प्रयोग जो है वह मेदो रोग में बहुत ज़्यादा होता है। महामंजिष्ठादि क्वाथ के साथ देंगे तो स्किन डिसऑर्डर्स को ठीक कर देगा।
उसी तरह से नष्टार्तव जब रहता है, मेंसेस नहीं आते हैं मोटापे की वजह से, पूरी तरह से सेकेंडरी एमेनोरिया हो गया। सेकेंडरी एमेनोरिया मतलब पहले मेंसेस आते थे लेकिन 30-40 साल के बाद अगर आईटी सेक्टर में काम कर रहे हैं, रात्रि जागरण हो रहा है या किसी ना किसी वजह से चिंता या किसी ना किसी वजह से नष्टार्तव हो गया है, तो नष्ट पुष्पांतक रस के साथ में अगर मेदोहर गुगुल दिया जाए, वेट लॉस होता है, पीसीओडी ठीक हो जाता है। और जो भी यह रहते हैं लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स रहते हैं, उसमें अगर मेदोहर गुगुल दिया तो वेट को कम करके मेंसेस अच्छा लाने लगता है, इसलिए नष्टार्तव में इसका बहुत अच्छा प्रयोग होता है। उसी तरह से स्नायु शूल रहता है, मतलब अगर टेंडन्स में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है और स्त्रोतोरोध जन्य संप्राप्ति है, वेट बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, तो उसमें भी लिगामेंटल जो भी पेन हो रहा है या टेंडन्स में पेन हो रहा है तो वेट लॉस होगा, अपने आप शूल भी कम हो जाएगा, वेदना भी शमन होगा। हमें वेदना शमक द्रव्य के साथ देना है, जैसे दशमूल के काढ़ा के साथ दे दीजिए, निर्गुंडी क्वाथ के साथ दे दीजिए, या फिर निर्गुंडी क्वाथ का बस्ती दे दीजिए, या फिर दशमूल तेल का बस्ती दे दीजिए, क्षीरबला तेल का बस्ती दे दीजिए, वह सबके साथ में मेदोहर गुगुल इंटरनली दिया तो बहुत अच्छा फायदा होता है इसका। और मैं कुछ कुछ आप लोगों को क्लिनिकली बताता हूँ, या मेरे नोट्स तो हो गए। क्लिनिकली ऐसा होता है कि मेदोहर गुगुल आप दीजिए जिनको वेट लॉस करना है, और सहचरादि तेल का बस्ती दीजिए। पेशेंट को ना हर वीक में दो किलो वजन कम होता है। आप ये लिख के रखिए, मेदोहर गुगुल इंटरनली देना है और सहचरादि तेल का मात्रा बस्ती देना है पेशेंट का हर, और इंच लॉस भी होता है। अगर ऐसे ही आप लोगों ने 45 डेज दिया मेदोहर गुगुल इंटरनली और सहचर तेल का बस्ती, पेशेंट का ना हर वीक में दो किलो, एक किलो, दो किलो, एक किलो ऐसे कम होते जाता है। कुछ डाइट चार्ट भी दे देना चाहिए पेशेंट को, पेशेंट को बहुत अच्छा फायदा होता है। और इंच लॉस होता है ना तो मेदोहर गुगुल ऐसा काम करता है कि कभी भी ऐसे रिंकल्स नहीं पड़ते, स्किन लूज नहीं पड़ती है, स्किन को टाइट करते जाता है और बहुत अच्छा फायदा होता है। जो गलगंड रहता है, ग्वाइटर रहता है, उसमें भी मेदोहर गुगुल दे दिया कांचनार गुगुल के साथ में, बहुत अच्छा फायदा होता है, वो पूरा मेद को कम कर देता है। फिर ऐसे ही जितने भी मेद की बीमारियां हैं उसमें मेदोहर गुगुल देने से बहुत अच्छा फायदा होता है। आप लोग भी अपना प्रैक्टिस में करिए। मैं अभी लेक्चर बंद करता हूँ, कल मैं ओबेसिटी पे दिन में लेक्चर लूंगा, तब आप लोग आइएगा, हम बेसिक प्रिंसिपल ऑफ आयुर्वेदा वो करेंगे और बहुत सारे मैं अनुभूत योग बताऊंगा, उसमें से मेदोहर गुगुल आज मैंने बता दिया। अब मैं आप लोग को नमस्ते बोल देता हूँ, फिर हम लोग इंटरेक्टिव सेशन में अभी सवा नौ बजे मिलेंगे। डॉक्टर वैद्य अवंतिका जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर श्वेता जी प्रणाम आपको, डॉक्टर आशा जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर राहुल जी प्रणाम आपको, डॉक्टर सिद्धार्थ जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर कुसुम पांडे जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर कमलेश जी प्रणाम आपको, डॉक्टर अमन सिंह जी नमस्ते प्रणाम आपको, सभी लोगों को नमस्ते प्रणाम। सभी लोग आप लोग मेदोहर गुगुल का प्रयोग करिए। डॉक्टर शैलेश गुप्ता जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर कविता जी प्रणाम आपको, डॉक्टर प्रियंका जी नमस्ते प्रणाम आपको। क्या है ना, कॉलेजेस में यह बताया जाता है कि मेदोहर गुगुल से वेट लॉस होता है, लेकिन कैसे होता है, क्या होता है, उनका इंग्रेडिएंट जानना बहुत जरूरी है। जब तक हम एनालिसिस करके समझेंगे नहीं तो ब्लाइंडली नहीं देना चाहिए, नहीं तो फिर क्या होता है कि हम में और एमआर लोगों में या कॉमन लोगों में क्या फ़र्क हो जाएगा? हम लोग को ना एनालिसिस करके करना चाहिए। डॉक्टर प्रियंका जी प्रणाम आपको, डॉक्टर आयुष जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर प्रमोद जी प्रणाम आपको। आयुष जी आपका कितना अच्छा नाम है, आयुष ही नाम है आपका। डॉक्टर निधि जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर सुनील कुमार जी प्रणाम आपको। डॉक्टर आशा जी पूछ रहे हैं कि लाइपोमा में मेदोहर गुगुल का किस अनुपान के साथ प्रयोग करना चाहिए? तो लेखनीय गण का काढ़ा है ना, उसका उसके साथ में अगर कर दें तो लाइपोमा में बहुत अच्छा फायदा होता है, बहुत जल्दी जल्दी रिजल्ट आता है। और उसमें मूषक विष का इन्वॉल्वमेंट रहता है, मतलब चूहे ने काटा हुआ रहता है या जीन्स में आता है, चूहा ने काटा है, तो वहाँ पे मूषक विष दंश जन्य उसको निवारण करने के लिए जो अगद बताए हैं सुश्रुत संहिता में, वह अगर दिया जाए ना तो लाइपोमा का जितना भी है ग्रंथि, मेदोज ग्रंथि, वो जल्दी डिजॉल्व होता है। इसलिए चूहा मूषक विष का जो अगद है वह दीजिए, मेदोहर गुगुल दीजिए, कांचनार गुगुल दीजिए, क्रव्याद रस दीजिए, आरोग्यवर्धिनी दीजिए और लेखनीय गण का काढ़ा दीजिए, बहुत अच्छा फायदा होता है। डॉक्टर अमित पांडे जी प्रणाम आपको, डॉक्टर गोपाल जी प्रणाम आपको। डॉक्टर सीमा जी पूछ रही हैं कि सारस्वत चूर्ण कितना लेना होगा? अच्छा, वो स्मरण शक्ति के लिए एक चम्मच सफिशिएंट है। आप चावल लीजिए, घी लीजिए, पीपल के पेड़ के नीचे हर रविवार को सारस्वत चूर्ण ले लीजिए। सारस्वत चूर्ण मार्केट में मिलता है, उसमें ब्राह्मी, जटामांसी, यष्टि मधु, जो भी दवाइयां हैं, आप अलग अलग कंपनियां अलग अलग सारस्वत चूर्ण बनाती हैं, मेद्य दवाइयां रहती हैं। एक चम्मच वन टीस्पून सफिशिएंट है, हर रविवार को खाना है और आप खुद भी खा के देखिए, आपका मेमोरी पावर बढ़ जाएगा। और उसका कारण यह है कि अग्नि देवता है वो पीपल के पेड़ में घोड़े के रूप में जाके निवास करते हैं, मतलब वो घोड़े के रूप में जाके और बैठ गए तो अग्नि को बढ़ाता है वो, और इसलिए वातरक्त में बताया है। और गौतम बुद्ध को भी पीपल के पेड़ के नीचे ही बोधिसत्व वृक्ष ऐसे बोलते हैं, वहीं पे ज्ञान प्राप्त हुआ था। जहां भी बुद्धि स्मृति बढ़ानी है पीपल के पेड़ के नीचे ही करना चाहिए, बहुत अच्छा फायदा होता है। बलविंदर सिंह जी प्रणाम आपको, टिंकल जी प्रणाम आपको, नमस्ते आपको। मैं जो भी बताता हूँ प्रैक्टिकल बताता हूँ। डॉक्टर रंजीत जी प्रणाम आपको, डॉक्टर स्वाति जी नमस्ते प्रणाम आपको। मेदोहर गुगुल किससे नहीं देना चाहिए? जिसको ना मेदोहर गुगुल खा के 45 दिन खाने के बाद नौशिया हो रहा है, वॉमिटिंग हो रहा है, उनको नहीं देना चाहिए। बाकी सभी लोगों को हम दे सकते हैं। आ, कल्पना जी पूछ रही हैं हेपेटाइटिस में दे सकते हैं? हाँ जरूर दे सकते हैं। उसमें यकृत को शोधन करने वाली दवाइयों के साथ में देंगे तो ये एंटी इंफ्लेमेटरी है। गूगल है बहुत अच्छा काम करती है। और त्रिकटु है वह वहां पे स्त्रोतरोजन्य संप्राप्ति को ठीक करती है। फिर मुस्ता है आम का पचन करती है। हेपेटाइटिस में देने में बहुत अच्छा फायदा होता है। डॉक्टर सुधीर जी प्रणाम आपको, वैद्य विमल कुमार जी प्रणाम आपको, डॉक्टर मुकेश जी प्रणाम आपको। विटिलिगो के पेशेंट में चिकित्सा के बाद ब्लैक स्पॉट को रिमूव करने के लिए क्या दे सकते हैं? वर्णगण का काढ़ा जो है ना, चंदन, पद्मक, उशीर, फिर ये यष्टि मधु और बहुत सारी हल्दी, दारू हल्दी, मंजिष्ठा, सारिवा, नागकेशर, जो भी वर्णगण की दवाइयां हैं वह देने से कलर अच्छा हो जाता है। आप लोग जरूर दीजिए। मुकेश जी पूछ रहे हैं कॉर्न और वाट का ट्रीटमेंट, मैं बताऊंगा इसको। विनय मित्तल जी प्रणाम आपको।
डॉक्टर अनीता जी प्रणाम आपको, डॉक्टर मनोज जी प्रणाम, नमस्ते आपको। अभी ना इंटरेक्टिव सेशन का टाइम हो गया है। डॉक्टर मनदीप जी प्रणाम आपको। अभी हमें वहाँ जाना है, मैं सभी को नमस्ते बोल देता हूँ। डॉक्टर मीनू जी प्रणाम आपको, डॉक्टर उमा रानी जी प्रणाम आपको, विनय जी प्रणाम आपको, परेश जी प्रणाम आपको, सभी को प्रणाम। जो जो और क्वेश्चन है आप लोग इंटरेक्टिव सेशन में आइए। हाइपोथायरॉयडिज्म में ओबेसिटी है तो मेदोहर गुग्गुल इफेक्ट करेगा क्या? हंड्रेड परसेंट करेगा। Burning micturition due to this tablet, तो शैलजा जी पूछ रही है ना कि बर्निंग मिक्चुरेशन हो रहा है, इस टैबलेट की वजह से नहीं हो रहा, ग्रंथ वाला से नहीं हो रहा, उसमें क्या डाला गया है वह देखना जरूरी है। उसमें त्रिकटु बहुत ज्यादा डाला है। बर्निंग मिक्चुरेशन अगर हो रहा है तो चंद्रप्रभावटी दे दीजिए, बर्निंग मिक्चुरेशन ठीक हो जाएगा। डॉक्टर उषा जी प्रणाम आपको, डॉक्टर विवेका जी प्रणाम आपको, डॉक्टर परेश जी प्रणाम आपको। ऐसे मेदो और गूगल से कभी बर्निंग मिक्चुरेशन नहीं होता है। आप जो कंपनी का यूज कर रहे हैं उसमें क्या कंटेंट्स है वो देखिए। डॉक्टर हरजीत सिंह जी प्रणाम आपको, डॉक्टर दीपिका जी प्रणाम आपको। डॉक्टर विवेका जी पूछ रही हैं कि it causes abdominal upset in some patients, वो आप कहाँ का यूज कर रहे हैं उस पर डिपेंड करता है। अगर अशुद्ध गूगल डाला है, अशुद्ध गूगल डालेंगे तो होगा ही, शुद्ध गूगल चाहिए, शुद्ध गूगल से कभी नहीं होती है। डॉक्टर वैद्य कोमल पंडित जी पूछ रही हैं कि आई में ड्राइनेस रहते तो उसको दे सकते हैं, महात्रिफलादि घृत त्रिफलादि घृत के साथ दे सकते हैं। आपका मेदोहर गूगल जो है ना वो कहाँ से बन रहा है, कौन कंपनी बना रही है, उसने अशुद्ध गूगल डाला है कि शुद्ध गूगल डाला है, उस पर डिपेंड करता है। डॉक्टर आशा जी प्रणाम आपको, डॉक्टर मोहित जी प्रणाम आपको, डॉक्टर विजय जी प्रणाम आपको। अभी इतना नमस्ते और प्रणाम हो गया है ना कि मुझे अभी लग रहा है कि इंटरेक्टिव सेशन में चले जाएं। मैं बाकी आप लोगों का जो है कमेंट्स वो बाद में पढ़ लूंगा वहाँ, नहीं तो वैद्य नवीन जोशी सर हमारा इंतजार कर रहे हैं। सहचर तेल कितने मात्रा में दे सकते हैं? तो 100 एम एल मैक्सिमम दे सकते हैं, 30 एम एल तक दे सकते हैं। सभी लोगों को प्रणाम। हम लोग इंटरेक्टिव सेशन में आते हैं, वहां आ जाइए, नहीं तो फिर लेट हो जाएगा हम लोग को। मैं ये बंद करता हूँ, बाकी जो भी कमेंट है उनको मैं बाद में रिप्लाई कर दूंगा। Thank you.